नमस्कार मैडिया और आप देख रहे हैं डॉक्टर साहिब आजकल लोगों को लिवर से जुड़ी तमाम तरगी बिमारिया हो रही है और ये सारी लाइफस्टाइल की वज़ा से हो रही है और सबसे बड़ी समस्या लिवर में ये हो रही है कि फैटी लिवर की समस्या से लोग ज्यादा जूज रहे हैं और आजकल देखने को भी ज्यादा मिल रही है तो इस विशय में हम जानकारी लेने वाले हैं कि सबसे पहले डॉक्साब बहुत-बहुत स्वागत है आपको धन्यवाद आपको तो सबसे बड़ी समस्या जो आज कर लोगों के साथ है कि वो फैटी लिवर की समस्या से जूज रहे हैं और उन्हें पता ही नहीं होता कि वो कित मैं आज सबसे पहले धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज आपके सामने जो टॉपिक यह लोग ले के आए हैं और हमसे जिस टॉपिक के और हमसे बात करने जा रहे हैं यह बहुत ही महत्पुर्ण है यह महत्पुर्ण क्यों है पहले मैं यह समझाता हूं आपको फैटी और यह कैंसर में भी तबदील हो सकता है अगर अगर अपको शमझ करते हैं और को समझ लेके समझ करते हैं वह कहना करते हैं और सबसे तो कितना एक आदमी जो है किन-किन समस्याहों से गुजरने लगता है अगर हम बात करें कि fatty liver है क्या fatty liver का मतलब होता है liver में fat का accumulation होना specifically fat में triglyceride जब liver में accumulate होता है तो उसको हमें एक नाम देता है fatty liver ये बहुत बार टर्फ है इसमें इसमें बहुत जो फैटी लीवर्स पर्दमन दूसरा ज़ो चीज है पयों और पर यह दुड़ी तो थो चालिस से से इंडाप्री इंडिया मेंद κालीस परसिंड और नौन इलकोहलिक flake लीवर पाये गया है और पूरे देश में 30% लोगों में नॉन अल्कॉलिक फैटी लीवर पाये गया है इसको बिल्कुल इलाज ना करें और इसको ऐसे ही रहने दें और अगर आप उसके बारे में अवेर नहीं है तो यह आपको चैंसर और सीरोसिस करा सकता है और यह आपके ल लक्षन तो जो सबसे जो खराब चीज है हमारे लिवर के बारे में लिवर की जो बिमारी होती है उसके सुरुआतू दिनों में लक्षन कुछ नहीं होते हैं 60-70% केस वे भी 80% केस में कोई भी श्म्टम आपके पास नहीं होता है आप किसी और कारण से आपके अपने डॉक्टर के पास जाते हैं जो किसी आर कारण से और यसे आरा सॉउटिशी के मतलब आपको असी और कारण से इलाश कराने गए और अल्रा सॉट跟大家 लिए ऑए वह बहुत बड़ा परसंटेज होता है, उसके बादे 20-30% लोगों में कुछ लक्षन आते हैं, इसमें सबसे बड़ा लक्षन होता है थकावट लगना, थकावट बहुत कारुण से हो सकता है लेकिन फैटी लीवर कभी बहुत बड़ा लक्षन है 60% लोगों में जो अगर सारे symptom की बात करें इसमें common है थकावट वी दोपहर की थकावट सुबह फ्रेस फिल करना दोपहर में थकावट लगना दूसरा चीज होता है अपके पेट के उपरी हिस्सों में दाएं साइड जहां लीवर है वहां पे दर्ध होना वहां भारी पन लग तो बहुत जो सुनोरिंग कर रहे हैं जिनको बहुत अबसीटी है उनको भी फैटी लीवर हो सकता है उसके कारण भी हो सकता है और कोई ऐसा मरीज जिसको अभी तुरंद पता चला कि उसके बीपी में बढ़ोतरी हो गई है उसको ब्लड प्रेसर की शिकायट हुए है तो यह अब पर जाती है 90% वाले पेसिन में फैटी लीवर देखने को मिलता है तब भी फैटी लीवर की सम्भावना बढ़ जाती है तो अगर आपको यह सारे चीज आपके पास पहले से है डायुटी और अबसीटी या हैपर टेंसन तो आपको अपने फैटी लीवर की जाज करानी कि नहीं हुआ है एक फैटी लीवर वाला जो इंसान है जिसे यह समस्तिया हुई है तो वह किन चीजों को अवोइड कर सकता है खाज कर बात अगर खान पान की कर ले तो क्या खाए वो समय और क्या ना खाए तो हम फैटी लीवर की एगर हम बात करें तो फिर उसमें दो जरिफ fatty liver और दूसरा NASH, Non-Alcoholic Estitio Hepatitis, इसका मतलब होता है कि fatty liver के साथ-साथ-साथ- liver में सूजन सुरू हो चुका है, उसमें fibrosis सुरू हो चुका, ये advanced stage होता है, इसे हम लोग ultrasound के बाद fibroscan करके भी पता करते हैं, तो अगर आपको fatty liver हो या NASH हो जो भी आपसी से भी हम पता करते हैं उसमें आपका LFTB चेंज होने लगता है तो इसको रोकने का बस एक ही तरीका है वह है तरीका life style modification, exercise and diet control जो बहुत ही अच्छा person किया इसलिए मैंने सुरुआत में ही कहा था दोस्तों कि आप इस वीडियो से खुद का इलाज कर सकते हैं क्योंकि इसका इलाज ही आप में छुपा हुआ है कोई दवाई अभी तक पुरी दुनिया में इसलिए नहीं बनाई गई है जो recommended हो बहुत सारी दवाई पर ट्राइल चल रहा है बहुत सारे नाम है जिस पर ट्राइल कल रहा है फेज 3 फेज 2 ट् को भी ट्राइल करना वह एफाईल सुगर चीनी जहां भी दिखे और देखे आप्ते नाम हो चेनीह तो दीच्वाइल कि जो भी दिखे आपको दे रहा है चायमें शींब कॉफी में चीनी उसको एबॉड करें तो चीनी से बनेます gezeigt कर दूब सरकम बने को और चीनी को और दू और इसके अलावे आप अगर बात करें पिज्जा बर्गर इस सब में प्रुसिष्ट टाइप का मेटेरियल एंड फैट कंटेंट बहुँ जादा है अगर उसको अभी से बंद करें अगर आपको अभी से बंद कर दें अगर आप चाहते हैं कि आपका लिवर स्वस्त रहे तब क्या खाना है तो उसमें खाने के अगर हम बात करें तो आपकी जो भी एंटी ऑक्सिडेंट रिच फूड है आपकी हरे सब्जियां पत्तेदार सब्जियां उसके लावे अगर हम बात करें तो आपको खाने में फ्रूट्स का सेवन जितना फ्रूट्स हो सके आप खाने को अ अब जब भी खाना ले उसमें 70% fruits and सबजियों पे ध्यान दें भी हरी सबजियां आलू की सबजी नहीं हरी सबजियां फिर हम बात करें कि तली हुई च्छनी हुई चीज बाहर के खाना अगर आप पॉसिबल हो सके आप घर में रहते हो तो बाहर के खाने को complete no बोल नहीं खाना मुझे बाहर का खाना जो भी processed food है उसको नहीं खाना है तो इन सब चीजों को करके आप अपने बेट को भी कम करेंगे fatty liver भी कम होगा आते हैं बात एक data पे बहुत बड़ा survey ट्रायल हुआ उसमें बताया गया कि अगर अपने सरीर के बजन को 5% कम करते है तो fatty liver का नहीं कर बाते हैं तो हमीं सीरोसिस से बचाना है अपने आपको fatty liver grade 1 भी सिरोसिस में तबदील हो सकता है और 2 भी हो सकता है इसलिए हम जब भी fatty liver देखें हम उसी समय से एक लिश्ट बना लें कि मुझे क्या क्या नहीं खाना है तो इन सारी चीजों के वाइड करना है थाली म आरिने डेलि आपको risk walk करना है तो फिर आता है कुच अन सर risk walk होता क्या है तो risk walk बहुत अलगलि defit지만 दिया घयागा मेरा simple एक कहना है आप ऐसे तरह से चलें कि आप बात ना कर सकें चलें की स्पीडिक इत्नी हो कि आप फोन पे किसे बात ना कर आकर सकते आप मतलब बहुती चलना है सब्सक्राइब तेजिप दूसरी बात बजन को तेजी से नहीं हटाना है एक वाल कि सर बजन कम करना सफटा में थे पांच किलो कम लिया तीजी से बजन घटने पर भी फैटे लिपर बढ़ सकता है अब आता है कि अगर पेसिंग को अल्रेडी डायोटीज है, पेसिंग को हाइपर टेंशन है, उसको खराटी की O.S.E की नाम की बीमारी हो, सारी बीमारियां फैटी लिवर के साथ है, एक अमरिला टर्म दिया गया, मेटाबोलिक, मेफल्डी, अब मेफल्डी टर्म चलता है, मे अगर लिवर में फैट होना, अगर लिवर में फैट है, तो कहीं ने कहीं आपके वलड वेसल में भी फैट जमा हो रहा है, और वो आपको कलकेडेट में हड़ डेक करा सकता है, आपको श्ट्रोक करा सकता है, अगर लिवर में फैट देख रहे हैं, तो आपके और भी सरीर के अंग में भी डैमेज होने का चांस है, उसी समय से सचेत होके आप दौड़ना सुरू करें, आप खाने पे कंट्रोल कर लें, आप अपने जीवन सहली को बदलने, श्ट्रेस कम करें, प्रोपर नीन लें, आठ घंटे की नीन चाहिए, आपको प्रोपर नीन लें, और इसको बिना किसी दवाई के आपका फैटी लीवर, आपका नास बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा, अगर ठीक ना हो तो मैं आपके सामने बैठा हो, आप मुझे टेक्स करना, आप हमको मेल करना कि सर मेरा ठीक नहीं हुआ, मैंने बहुत सारे पेसंट का इलाज किया इस तरह सा और बह सको मेरे आप से एंडरोध है, इस वीडियो के तुरू में ही मैसेज देना चाहता हूँ, कि अभी से ही सचेत हो जाएगा, ओवेसिटी नाम की महामारी जो बहुत बड़ी बीमारी है, उससे अपने आपको बचाएं, उसको कम करें, उसके कारण जो और भी दिक्कत है, बलड में समस्याइं होती है, वो काम की वज़ा से हो, या फिर आजकल तो मुबाइल बहुत ज़्यादा ही है, तो इसके लिए बहुत बहुत शुक्तिया, बिलकुल धन्यवाल आपको भी कि आपने इतने महतपूर्ण विसाय को लाया, और आप हर एक दिन गैस्ट्रो में मैं डॉ और एक दिन OPD में फैटी लिवर सम्मंदित बहुत सारे पेसेंट आते हैं, मैं उनको वही सला देता हूं, बोलते हैं सर्फ दवाई, तो मैं बोलता हूं दवाई की जुरत नहीं है, अगर आप इन सब चुछों को अच्छे से फॉलो करेंगे, अपका फैटी लिवर इंप् गुड एक्सरसाइज, खासकर एरोविक एक्सराइज, जिसमें हम बोलते हैं व्रिस्क वाउक, और बहुत ही खुस रहना, यह बहुत ही इंपोर्टन है, और खाने में जो खाने की समागरी है, उसका क्या होना चाहिए, उसका क्या सरपड़ा उसको समझना, उसे हिसाब से अ हमें कमेंट कर जरूर बताएं, चानल को सब्सक्राइब करें, फेस्बूक पेज को लाइक करें, साथ ही डॉक्टर साहिब से आपके क्या सवाल है, हमें कमेंट कर या मेल के माध्य हम से बेज सकते हैं, वीडियो देखनी के लिए आपका शुक्रिया